दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो पे जानेंगे पैन कार्ड को किस प्रकार से आधार कार्ड के साथ लिंक किया जाता है, जिसका लास्ट डेट है 31 मार्च 2021 को और इसका पहले का लास्ट डेट था 31 मार्च 2020। तो एक साल एक्सटेंड कर दिया गया है, इस बार नहीं करेंगे तो आपको दस हजार रुपए तक जुर्माना हो सकता है। तो इस वीडियो के अंदर आपको बताएंगे, पूरे शुरू से लेकर अंत तक बने रहेंगे तो आपको पूरे इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। छोटा सा एक वीडियो होगा। मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त पार्थ, आप देख रहे हैं TECH2.O ऑफर जानते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो चलिए अभी हम लोग क्या करेंगे, गूगल क्रोम को ओपन करेंगे और नीचे डिस्क्रिप्शन पे आपको एक लिंक मिलेगा, उस लिंक से जाएंगे तो तुरंत आप उस साइट के ऊपर चले आएंगे और पैन कार्ड को आधार कार्ड के साथ लिंक कर पाएंगे। ऑफलाइन भी दिखाएंगे, ऑनलाइन भी दिखाएंगे। जिन लोगों के पास एंड्रॉयड मोबाइल नहीं है, इंटरनेट की सुविधा नहीं है, वो लोग आपने जो पुराना फोन होता है एसएमएस भेज के भी आप आधार कार्ड के साथ पैन कार्ड को लिंक कर सकते हैं। तो चलिए अभी हम लोग क्रोम ब्राउजर को ओपन करेंगे और प्रूफ दिखाएंगे। तो चलिए क्रोम ब्राउजर को ओपन करते हैं और पहले आपको इधर दिखा देते हैं, ई फिलिंग वेबसाइट के ऊपर आ जाना है। पहले आपको इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे आना है और इस डिस्क्रिप्शन से आप इस वेबसाइट के ऊपर आ जाएंगे, नहीं तो ऊपर का जो लिंक है आप ई फिलिंग लिख के भी सर्च करके भी देख सकते हैं गूगल के ऊपर जाके। तो पहले आपको पेनाल्टी वाला जो चीज़ है वो दिखा देते, क्योंकि नहीं तो आप लोग नहीं मानोगे। 31 मार्च के बाद से दस हजार रुपए का पेनाल्टी बहुत सारे लोगों को हो सकता है, ये बात बहुत सारे जगह पे बताया जा रहा है, गूगल करेंगे तो आपको जरूर पता चल जाएगा। तो चलिए अभी Aadhaar card PAN card penalty लिख के सर्च करेंगे तो गूगल के ऊपर आपको पता चल जाएगा। तो चलिए हम लोग Aadhaar card PAN card penalty करके सर्च करके देख लेते हैं, आ जाइए। ये देखिए ऊपर देखिए आधार पैन लिंक पेनाल्टी, इस प्रकार के कुछ भी सर्च कर लीजिएगा तो आपको बहुत सारे ऑप्शन आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो देखिए you may have penalty up to दस हजार under section 272 B of Income Tax Act. तो दो सौ बहत्तर बी एक्ट के दौरान आपको दस हजार रुपए तक जुर्माना हो सकते। तो बहुत सारे आर्टिकल आपको इधर मिल जाएगा, PAN card Aadhaar card linking deadline, you may have fine दस हजार रुपए, इस प्रकार से बहुत सारे आपको आर्टिकल पढ़ने को इधर मिल जाएगा, ठीक है। तो इसके बारे में बात आपको बता चुके हैं और गूगल करके भी आप देख सकते हैं। अभी हम लोग क्या करेंगे, अभी हम लोग देखेंगे किस प्रकार से पैन कार्ड को आधार कार्ड के साथ लिंक कर सकते हैं, ठीक है। तो पहले ऑनलाइन देख लेते उसके बाद जाके ऑफलाइन देखेंगे। तो इसके लिए हम लोग ई फिलिंग वाला जो वेबसाइट है डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा, उस वेबसाइट के ऊपर आ जाते हैं। और देखिए इधर थोड़ा सा जूम कर लेते हैं और जूम करने के बाद देखिए इधर आपको मिल जाएगा, देखिए लिंक आधार। पहले देखिए click here to view the status if you have already submit link Aadhaar request. तो आपको पहले देखिए ऊपर एक नीला सा लिंक वाला वेबसाइट दिख रहा है, आप क्लिक here के ऊपर टैप करेंगे तो आपके पैन कार्ड पहले से ही आधार कार्ड के साथ लिंक है तो आपको इधर स्टेटस पे बताया जाएगा लिंक्ड है पहले से ही। ये वाला लास्ट में जाके करेंगे, मेरे खुद का आधार कार्ड के साथ पैन कार्ड को लिंक करके आपके सामने दिखाएंगे। तो देखिए पहले पैन कार्ड नंबर बिठाना पड़ेगा, उसके बाद Aadhaar card number, name as per Aadhaar card, I have only year of birth in Aadhaar card. ये सब कुछ आधार कार्ड के हिसाब से ही पैन कार्ड पे होना चाहिए। एक भी स्पेलिंग मिस्टेक होगा, डेट ऑफ बर्थ मिस्टेक होगा तो एक्सेप्ट नहीं होगा, क्योंकि देखिए दाएं तरफ पे लिखा गया है note, name, date of birth, as gender as per PAN will be validate against your Aadhaar details, ठीक है। Please ensure that Aadhaar details number and name Aadhaar exactly the same printed on Aadhaar card, ठीक है। और देखिए यूडीआई सर्कुलर एक्ट पे भी बताया गया है, ठीक है। तो इधर जाके हम लोग क्या करेंगे, पैन को एंटर करेंगे, उसके बाद आधार नंबर एंटर करेंगे और देखिए नेम एज पर आधार, ठीक है। तो चलिए कर लेते हैं एक एक करके, आ जाइए। देखिए पैन नंबर और आधार नंबर और आधार पे जो आपका नाम है ठीक तरह से स्पेलिंग लिख के बिठाने के बाद देखिए I have only year of birth in Aadhaar card. तो आधार कार्ड के ऊपर आपके पास सिर्फ ईयर ऑफ बर्थ है, डेट नहीं है और मंथ नहीं है, तो ये वाला जो चेक बॉक्स है इसको अभी आपको चेक इन करना है, ठीक है। नहीं तो इसको खाली छोड़ देना है, क्योंकि मेरे सभी डेट ऑफ बर्थ भी है, मंथ है, डेट भी है, डे भी है और ईयर भी है। तो ये सब कुछ रहेगा तो आपको ये वाला बॉक्स चेक नहीं करना है, ठीक है। तो देखिए उसके बाद देखिए I agree to validate my Aadhaar details with U I D A I, ठीक है। तो ये वाला बॉक्स को आपको चेक इन करना है, ठीक है, पहले वाला को नहीं, क्योंकि आपके पास सिर्फ जो ईयर होगा तो उसको चेक इन करना है, नहीं तो नहीं, ठीक है। उसके बाद देखिए कैप्चा कोड पे जो बताया गया है ये कैप्चा कोड आपको बिठाना है, नहीं तो आप देखिए नीचे देखिए रिक्वेस्ट ओटीपी, रिक्वेस्ट ओटीपी के ऊपर जब भी जाएंगे आपको इधर क्या करना है, आपको एक फ़ोन नंबर मिलेगा, उस फ़ोन नंबर पे आपको ओटीपी भेजा जाएगा, उस ओटीपी को फिल करने के बाद ही आप ये फिल कर पाएंगे, नहीं तो आप कैप्चा से भी कर सकते। तो ये रिक्वेस्ट ओटीपी के ऊपर जब भी टैप करेंगे देखिए ये वाला हट जाएगा। अभी आपको एंटर मोबाइल नंबर करना है, ठीक है। तो एंटर मोबाइल नंबर करने के बाद आपको एक रिक्वेस्ट ओटीपी भेजा जाएगा उस नंबर पे ऊपर, तो ये वाला नहीं करते, ठीक है। सिर्फ हम लोग क्या करेंगे, इमेज का जो कैप्चा है इससे ही कर देंगे। तो चलिए इमेज कैप्चा को इधर लिख डालते हैं और दे देते हैं, आ जाइए। तो ये कैप्स पे है, तो कैप्स पे जिस तरह से लिखा है आपको जाके ठीक तरह से डाल देना है और देखिए डाल देते हैं और देखिए लिंक्ड आधार कर देते हैं, ठीक है। तो लिंक्ड आधार करते और लिंक्ड आधार कर देने के बाद ऊपर से थोड़ा सा टाइम लगेगा और देखिए आपको एक मैसेज भेजा जाएगा, सब कुछ ठीक ठाक रहेगा तो लिंक्ड हो जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए your request has been send to U I D I validation of Aadhaar, please check in status by clicking Aadhaar hyperlink home page, ठीक है। तो ऊपर देखिए आपको बताया गया है क्लिक here पे आपको जाके चेक करना है ये ठीक तरह के से हुआ या नहीं। तो चलिए जाके फिर से चेक करते हैं और वापस आते हैं और चेक करते आ जाइए।
अभी देखिए पहले आपको बता चुके थे क्लिक here के ऊपर आपको जाना है, तो क्लिक here के ऊपर चले जाते हैं और उसके बाद फिर से आपके सामने एक पेज खुल के ओपन हो जाएगा। उधर आपको फिर से आपका आधार कार्ड और पैन नंबर बिठाना है, तो स्टेटस पे आपको बताया जाएगा सक्सेसफुली लिंक्ड, ठीक है। तो थोड़ा सा ये टाइम लगता है, थोड़ा सा इसके लिए शायद आपको एक दिन वेट कर जाना पड़ेगा। तो अभी अभी किया और चेक करते हैं और चेक करने के बाद आपको दिखाते आ जाइए। तो देखिए इसके बाद इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं और देखिए इधर बताया गया पैन नंबर और आधार कार्ड, ठीक है। तो चलिए पैन नंबर और आधार कार्ड स्टेटस चेक करने के लिए पहले पैन नंबर बिठाते हैं, उसके बाद आधार कार्ड, ठीक है। आ जाइए। देखिए अभी पैन नंबर और आधार कार्ड बिठा लेने के बाद व्यू लिंक आधार स्टेटस के ऊपर जाके आपको सिर्फ टैप कर देना है। देखिए टैप कर देने के बाद देखिए your PAN link to Aadhaar number हो गया है और आधार कार्ड का जो लास्ट फोर डिजिट है आपको दिख जाएगा इधर, ठीक है। और पहले का जो आठ अक्षर होता है वो सभी क्रॉस दिखाएगा, ठीक है। ये था ऑनलाइन प्रोसेस। अभी आपको ऑफलाइन प्रोसेस भी जाके दिखाएंगे और गूगल पे भी सर्च करके देख सकते हैं। आप सर्च करेंगे इस प्रकार से PAN card offline process to link Aadhaar card, इस प्रकार से सर्च करेंगे तो आपको दिखा देंगे। तो और देखिए इधर जाके आपको ऑफलाइन प्रोसेस भी दिखाएंगे, आ जाइए किस प्रकार से करते हैं वो भी दिखाते आ जाइए। और अभी देखिए हम लोग क्या करेंगे, मैसेज सेक्शन के ऊपर जाएंगे और मैसेज सेक्शन के ऊपर जाने के बाद इधर आपको न्यू मैसेज लिखना पड़ता है। रेसिपेंट इसके मतलब किस नंबर पे आपको भेजना है, तो आपको इधर दो नंबर मिल जाता है। तो एक नंबर है, क्या बता देते आपको, इधर आ जाइए। तो एक नंबर है five six one six one, ठीक है। तो ये वाला नंबर पे भी आप भेज सकते हैं और दूसरा भी एक नंबर है, जो नंबर है वो भी आपको इधर बता देते हैं, ठीक है। तो पहले वाला नंबर को क्लियर कर देते हैं और उसके बाद ही दूसरा वाला नंबर डाल देते हैं, ठीक है। तो नहीं तो इधर और करके डाल देते, ठीक है। और जो नंबर है आपको इधर ही लिख के डाल देते हैं, आ जाइए। तो वो वाला नंबर है five six seven six seven eight, ठीक है। तो ये दोनों नंबर के कोई भी एक नंबर से आपको सेंड करना है और आपको क्या लिखना है वो भी बता देते हैं। देखिए नीचे जाके आपको मैसेज बॉक्स पे लिखना है यू आई डी, ठीक है, यू आई डी, उसके बाद सभी बड़े अक्षर पे लिखना है कैप्स पे, और उसके बाद लिखना है पैन, ठीक है, पी ए एन, और उसके बाद एक स्पेस देना है और आपका जो बारह अक्षर का आधार कार्ड का नंबर होगा वो आधार कार्ड का बारह अक्षर का नंबर लिख डालिए। उसके बाद फिर से स्पेस देना पड़ेगा, उसके बाद आपका जो पैन कार्ड होगा वो पैन कार्ड डाल देना है। तो उसके बाद आपको ये सेंड कर देना है। सेंड जब भी करेंगे किसी भी एक नंबर से सेंड कर दीजिएगा। तो सेंड कर देने के बाद ये सक्सेसफुली आपके पास एक मैसेज आ जाएगा, तो सक्सेसफुली पैन कार्ड लिंक्ड हो गया इस प्रकार से। क्योंकि मैं पहले ही कर चुका हूँ तो इस वाले मैसेज से सेंड करेंगे तो शायद ना हो और वो वाला मैसेज भी ना आए, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको ये वाला काम भी कर लेना है। नहीं तो गूगल पे जाके भी सर्च करके ये देख सकते हैं, five six one six one ए, एक नंबर है, दूसरा नंबर है five six seven six seven eight, ठीक है। तो इस प्रकार से सेंड कर दीजिएगा लिख के, तो भी ये ऑफलाइन प्रोसेस है जिन लोगों के पास स्मार्टफोन नहीं है। आ, मैं चाहूँगा अब ऑनलाइन प्रोसेस से कीजिएगा तो तुरंत हो जाएगा, शायद ऑफलाइन प्रोसेस से करेंगे तो आ, दिक्कत आ सकती है और बाद में भी जाके फिर से आपको करना पड़ सकता है। तो इस प्रकार से ऑनलाइन प्रोसेस ही बहुत ही अच्छा है। तो आपको डिस्क्रिप्शन पे उसका लिंक मिल जाएगा। मन में कुछ भी बात या दुविधा होगा तो नीचे जाके जरूर बता दीजिएगा। और ये वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो है तो अपने दोस्त के साथ जरूर शेयर कर दीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो जरूर एक लाइक कर दीजिएगा और कमेंट भी जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो आज के लिए तो इतना ही। Thank you for watching this video. Take care, have a good day, bye bye.